प्रोग्राम के इस सिसे में हम बात करेंगे कि इंडस्ट्री कैसी चल रही है हकूमत के सौ रोज गुजर गए हैं इसमें इंडस्ट्री ने उतार देखा है या चड़हाओ देखा है कौन से ऐसे gaps हैं जो इस industry ने देखे हैं या फिर कौन सी ऐसी problems हैं जो ये sort out करने के मुंतजिर थे लेकिन sort out हो नहीं सकी है इस वक प्रोग्राम में हमें जोईन किया है इलियास मजीद श्राइक साहब ने जो के business promotion council के सदर है इन से हम जानेंगे के जो सौ रोस में तबदीली सरकार ने नारा लगाया था उसमें क्या तबदीली आई बेसिक सवाल है मैं इसको मजाख समय रहा हूँ मैं ये समय रहा हूँ कि जो सौ दिन बहुत होता है कौमों का एक एक मिंट कीमती होता है सौ दिन में इनकी direction वाज़ा नहीं हुई करना क्या चाह रहे है देखे बड़ा simple सी बात है इनका पहला नर्थ हम दारे मजबूत करेंगे क्या दारे मजबूत किये निर्स्ट्री मजबूत नहीं हुई निर्स्ट्री मजबूत नहीं हुई इनको चाहिए कि आप ये एक तरफ कहते हैं क्रोर लोगों को देंगे जब भी देंगे घर भी देंगे घर भी उन्हों को पूरा नहीं हो साथा पचास लागार आप मैं उसको बाद में आता हूँ पहले मापदा तो कि अभी उन्होंने कुछ नहीं किया मेरे नदर में मुलकी तरक्य का एक ही राज है मेरे ट और मेरे ट जब ये तमाम उदेदार या टमाम ठारे थैजार इसथ चो भी मेरे होगा लागे गा मुलक ठीक होज़ेगा मुलक तरक्य करे गा मेरे पर नहीं लगाई ताइनातीर क्युछ नहीं हो गड़ा कौन मेरिट पर नहीं? करने से तो इन्होंने उनका तबाला कर दिया सेम डे उनके तबाले के साथ ही उनका सिफा आ गया वह बंदे इस भी नाइस परसन खुद लेके आए थे मैं समयता हूं कि उन्होंने फिर राया है मैसीज दिया है आगे बढ़ते हैं यह बिजनस प्रमोशन डिमोशन हो रही है प कि सौ दिन बहुत होता है सौ दिन में ड्रैक्शन भाजिया नहीं होई सौधन में कुछ किलियर सौ दिन तें इसमें पूरे पाकसान में चालो सूबर की बात कर रहा हूं वह कहा नजर आते हैं जाते हैं कहीं नजरदारों में आते हैं को देखते हैं चीफ जस्टर साब चलें गोम रहे हैं देख रहे हैं इनका अपने वजीर कहा है उनका वजीरों का काम है उदारे ठीक करना ना के चीफ जस्ट तो चीब जस्ता साब काम करें तो इच्छी बात है लेकर इनके वजीर शीर हमें नदर नहीं आ रहे हैं इनको जीज शुक्रिया हम से बात करने के इस वक्त हमें ज्वाइन किया है फाहिम रह्मान सहगल साहब ने जो के वाइस प्रेजिडेंट है लाहूर चैम्बर ओफ कोमर् हमाई नुमाइन दे सिवादूला चाहदरी साहबी इस सेग्मेंट में हमारे साथ है फाहिम साब सबसे पहले ये जानना चाहूंगी सो रोस पाकिसना धेरी के इंसाफ तबदीली का नारा कैसा रहा ये सो रोस का सफर देखें बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो मैं आपका क हाँएठीers और तज़र्बाकार शक्स है आभ ये कहते है कि अच्छे इδώरेस है और तरजर्बाकार शक्स है अभी कहते हैं कि इस वीजिबली नहीं है सोरोस में कुछ करना इतने बड़े लेवल आपकोर्स आपके सामने उसके रिजल्ट क्या है आप बताएं सोरोस में आपने मेरे से सवाल पूछा है आपको कुई तब दिली नब जरनी अफकोर्स नहीं आई होगी हमें भी इसी तरह प्रैक्टिकली जो है न उसके पहले तो फा कि खिलाडी है वो कप्तान को कहते रहे या खलत कॉंफिडेंस देते रहे के कप्तान आप कदम बढ़ाएं हम आपके साथ हैं सोरोस अब हमें ने चाहे आप 10 रोज ने हम काम कर जाएंगे बिदिनस गाइदनस देखें ऐसा होता यह है कि जब आप स्टेडियम के बाहर बैट देखने से ज्यादा प्रेक्टिकल है तो जो ग्राउंड रियालिटी है वो ग्राउंड रियालिटी वाके यही है कि हमारे मुल्क के जो मुशी हालात है वो उस वकत भी ठीक नहीं थे उनको यह सोच समझ के पहले बात करनी चाहिए थी कि हम सोरोस में क्या कुछ कर सकते हैं जो फीजिबिलिटी उस वकत जो दिवार पे लिखा हुआ नजर आ रहा था वो कुछ ऐसा नहीं था कि जिसके बारे में कोई ऐसी यह प्रेडिक्ट कर सकते हैं इतने कॉन्फिटेंस से कह सकते हैं कि हम सो दिन में को बहुत बड़ी तबदीली ले आएंगे तेखें बिंग आइम वेरी मच ऑप्तिमिस्टिक तो मैं यह देखता हूं कि अगर यह टाइम बात ओर यह इस वकर टाइम सेनेरियों में इनको चाहिए कि हम टाइम गेन करने के शुरू से लेकर आखिर तक आप इनको कम सकम तीन साल कहना था यह कि हमें तीन साल दें तो तीन साल में कुछ रिजल्ट औरियंटेट जो है ना काम सामने आ सकते थे सिवसाथ आपको आप तो खुद के इजहार कर सकते हो क्या रायकर्जे मिलने ही रहे यह कोई देना नहीं चारा यह लेना नहीं चारे जी बिल्कुल बैस में थोड़ा साइड कर दूँ नाइब सदर साब लाहूर लाहूर का जो किरदार है वो हकूमत और प्राइवट सेक्टर के दम्यान एक पुल का किरदार है तो जहरे इन पर अपनी जिम्हेदारी हैं तो आसा मुहतात अंदाज में फाहिम सैगल सब बात करें मैं थोड़ा साइड फाहिम भाई की बात में कर दूँ के सौ दिनों की बात कि शुरू से कप्तान सब कहते हैं और जो बाहिर बैटके तमाश में मैंच देख रहे होते हैं उनको कही ना कहीं पिछ का अंदाजा हो जाता है कि पिछ का स्ट्रक्चर क्या है जब हम खेलेंगे तो जैसे पहली टीम खेल रही है बोल कैसे बेव करें हम खेलेंगे तो बोल आदास करें बाहर के सौधिनों की जो बात एिसमेंईसा सट्रक्चर शाल हो गई सकते हैं एनको चांद मीं पाकिस्सान को baldpty की खारide हdyब लोगे क्योंus वह सब्स्रक्राइब है सब्सक्राइब यौसे सब्सक्राइब है कि पाकिस्नमय का धराइब गंबीर है अच्छा हम सो दिनों में अच्छी खबर की तिलाश में थे ना कि सो दिनों में हमें अच्छी खबरें मिलेंगी लेकिन सो दिनों में अच्छी की पजाए उमीद दलाई गई थी उसी तरह से हम तवकात हम रखे हुए थे जी बिल्कुल हम उस तरह की तवकवात हमने वाबस्ता की थी, आम आम ने मेंडिट दिया था नहीं हकूमत को और सौधिन का नारा भी एक सियासी नारा थाबित हुआ जिस पर लोगों में मैयूसी पाई जाती है, हमने खुद चुके इंडस्टियल सेक्टर में भी जाते हैं, आप देखें के एक सो चालिस फिसाद इजाफा इन्होंने पहले गैस की कीमतों में किया, उसके बाद तीन सो परसंट फिक्स चार्जीज में इजाफा हुआ, कमर्शल पे, लेकिन अब बिजली की कीमतें डेली बेसिस पे आपकी बढ़ रही है, आपके टैरफ इंक्रीज हो आप बंदे का सुवाल है कि उन्हें यह तो फिर इसमें और महारत थी उनकी कि उन्होंने एक चीज को वह रोका रोके रखा अब आम आदमी के मसायली हैं कि पर्टॉल बिजली और गैस से ही आपकी कपड़ा भी बनना है, आपकी शड़ भी आपने खाना भी वुसी से है, पैदावारी लागत बढ़ जाएगी तो वो कंज्यूमर पर पास होन हो जाएगी, इसलिए टेकनिकल से मालब लोगों को कोई रिलीफ नहीं मिला सौधिन में और बिजनस के में, और बिजनस के में, आपकी साथ हम आगे बढ़ते हैं, हम आगे बिजनस कम्यूनिटी की बात आती है, कि वो यहां आए, इंडस्ट्री लगाए, यहां पर पानी मिलना बहुत मुश्किल, यहां पर गैस मिलना बहुत मुश्किल, यहां पर बिजली मिलना बहुत मुश्किल, तो वो जो इसलिए बिजनस था, वो फार्मूला, कहां इसमें आसानी आई, मुश्किल आई? देखें जी प्रैक्रिकली हम जो इस ओफ दूइंग बिजनिस में जो हमारे वर्ल्ड बैंक की लास्ट रैंकिंग थी उसमें हम तक्रीबन वन कोई अराउंड हमारा नमबर एक सो तरतालीस इमान नमबर था वन कितने में से आउट ओट ओफ आउट ओफ वन सेमेंटी आउट आ हमारी यह जो रैंकिंग आई है ना वहमारी तक्रीबन दस से ग्यारा वजरे हमने इंप्रूफ किया है तो एक तो यह थोड़ा सा एक अच्छी खबर है यह पीच्छी आई की अकूमत आने के बाद या फिर आल उफ सटन नहीं होता यह प्रोसेस एक प्रोसेस चल रहा होता ह तो अब तक यह चुकर मौजूदा हकुमत का हाथ नहीं हो सकता है कि उसमें भी हो लेकिन रैंकिंग हमारी इस साल वैतर हुई है यह फैक्ट है हमने उसमें 11 से 12 दरजे इंप्रूफमेंट की एक बात दूसरी बात यह है कि आप जब करते हैं आप करते हैं आप कहते हैं थी ह जो हमारे लोकल इंवेस्टर के बाहर पड़े हुए हैं अचाहिम साब जरा इंडिया से कंपेर करें वहां लोकल इंवेस्टर कैसा है कौन कौन से इंडस्ट्री है और फिर उसको पाकिस्टान से कंपेर करें जरा हम कहां खड़े हैं हम साय मुल्क से कंपेर करें तो अगर हम कंपेर करें तो वो लोग काफी आगे चले गए हैं मैं मिसाल देता हूं उनकी जो एक्सपोर्ट टू कोरिया है वो हम लोग अगर लेदर यहां से पाकिस्तान से बना के कोरिया में एक्सपोर्ट करते हैं यानि वो लोग इंपोर्ट करते हैं कोरिया ने इंपोर्ट करेंगे हम हम export करेंगे तो उनको पाकिस्तान पर लेधर पर डूटी है 5% ठीक है वोई लेधर अगर इंडिया वाँ export करेगा तो उस पर रेट ओफ डूटी है 0% हमारी कोई लेगा नहीं मतलब पाकिस्तान से कोई एक तो हम कॉस्ट ऑफ डूइंग बिजनिस में जो है ना इंडिया से ज्यादा है कुछ तकरीबर आठ साथ आठ परशन हमारी कॉस्ट ऑफ बिजनिस पहले इंडिया से ज्यादा है अब अगर इसमें पांच परशन वो प्लस आप यू नेम इट गलव में आप वरकिंगलव ले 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 लें सपोर्स गलव ले लें सर्जिकल गलव ले लें वी यह बेस्ट मैनुफेक्टर ऑफ गलव इन साल कोट इन लाहर एस वेल तो वो चीज़ें जब हम एक्सपोर्ट करते थे कुरिया की मिसाल आपको इसलिए दे रहा हूं के चुकर मेरा डारेक्ट इंडर्स्री से तर ले तो वह यहां से जब वहां एक्सपोर्ट होता था उस पे 13 परशन डूटी है और वही प्रोड़क्ट जो इंडिया वहां से ए पाकिसान का उत्मा कैसे लड़ते हैं अपने आपको भी और कहते थे और पाकिसन तहरी के इसाफ को भी उनके पर बहुत एतमाद था उनको उनके उपर कोई कमेंट करना चाहेंगे उनके आने से जहां तक तल्लक है अब आप देखें कि जब से ये गोर्मेंट फॉर्म हूई उसके बाद तो हमें नजर नहीं आ रहे हैं ठीक है ना पहले जाहिरा बड़े बड़े दावे होते थे सारा कुछ होता था इस वक्त तक तक तो वह बैक फुट पे हैं क्यों है इसकी वज़ा वही बैतर बता से तो सुन लीजिए असाब इंडस्ट्री के बहुत बड़े ना हैं और इंडस्ट्री आपके बारे में क्या राय रख रही है फीडबेक रख रही है यह वह आपके वाली है फीडबेक फाहिम साब सब्सक्राइब कुछ कहना चाहरे हैं यह पूरा हो गया एक बात दूसा पॉइंट सिक्स परसंट विदो ओल्डिंग ट्रांजेक्शनल टे सब्सक्राइब के लिए उन्होंने इतजाजी तहरीक चलाई थी वह उनका मसला हलो गया है यह कहते थे तीसी नंबर थी कि इनका मतालबा था कि एफबी आर जो है ना पराने टेक्सपेर्स को निचोड़ने की बजाए ने टेक्सपेर्स को नेक्सनेट में लाए तीक है ना इनसे मेरा यह सवाल है कि टेक्स टो जीडीपी की चरह में कोई जाफा हुआ है को नहीं लोग उन्होंने टेक्सनेट में लाए और चौती पाती है कि इनके एकाउंट्स तक ब्रहरास रसाही थी एफबी आर की कमिशना के पास पावरें थी वो अगर टेक्स नहीं दे तो ड दूसरे लफजे में ब्यान करूँ ना तो यह जितने भी बिजनीस के मुनिटी के इशुज है ना इंडस्टी हो या ट्रेड हो इनको समराइज किया है ठीक है ना आपके पास वर्किंग कैपिटल नहीं है वो आपने ब्लॉक हिया हुए जो बिजनीस यह वो कैपिटल नहीं इसलिए बैतर नहीं है कि आप जो टेक्स नेट में लोग हैं उनके साथ सुलूक क्या कर रहे हैं देखें आप हम चैरिटी में दुनिया में पहले दस नंबर की कौम में से हैं ठीक है ओन दी अधर एंड हम पैसा देती है पैसा आप चीप जसीत साब से पुछें किस तरह हो करना बहुत जरूरी है चाहे मैं एक मिनरल वाटर की बॉटल लेती हूं या एक रेस्टोरन में बैटके खाना कहाती हूं या फिर मैं एलेक्ट्रोनिक्स को कोई सामान लेती हूं तो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन पर भी विद्वोल्डिंग टेक्स देती हूं या फिर हम जब खाना खाते हैं होटल में तो हकूमत को अलग से टेक्स देते हैं तो यह कौम वो कौम है जो टेक्स दे रही है लेकिन उसको उस तरह से रिलीफ नहीं मिल रहा अब आफ़ी चंद सवालात हैं एक तो कस्टम और टेक्सेशन जब आप इंपोर्ट करते हैं कोई चीज तो कस्टम के मौमलात आपके कैसे रहे अभी तक ठीक है सौ दिन में उसको पहले मिसाइल थे वो अभी ऐसे ही हैं मजूद है उसके कोई बात भी नहीं अभी कोई पेश रफ नहीं है आखरी सवाल यह बता दीजे अवाम के परस्पेक्टिव से अवाम के इंसोदेनों में कोई आराम मि सौद उनों का जो रिजल्ट है वो यह सवाल आपका आखरी था आम आधिमी को इससे घर्ज नहीं है कि हमारी मुल्क में जो है अपारी गोर्मेंट क्या कर रही है हम महीं कर्जा मिल रहे है लोग टेक्स दे रहे हैं यह नहीं दे रहे हैं उनको जो एगरीब आपी अजी उस के इस वकड़ देट पाकिसान में ज्यादा है पेट्रोल की कीमत तक यह जो पेट्रोल की कीमत है ना इंटरनेशनल मार्किट में कम हो चुकित बट यह भी एक इंडरेक्ट टेक्स तो ले रहे हैं ना चलिए अ प्रगरम में दोनों का फाहीम आपका और इससाब आपका तहा सबसे आखिर का जो सवाल आवाम के लिए था कि क्या आवाम को कोई रिलीव दे पाई है ये हकूमत आकस्तान तहरी के इनसाफ की हकूमत जिसे तबदीली सरकार कहा जाता है तबदीली के नाम पर वोट लेकर जो गौर्मेंट फॉर्मेशन में आई उसने आवाम को कितना रिलीव दिया इस सवाल का जवाब आपने जान लिया है आज के प्रोग्राम टॉप स्टोरी से मुझे इजाज़त दीजिए अपना ख्याल रखिए अलाफ़स पाकिस्तान पाइंदावा कर sprayप एंदा है और filt आप सरी में आपने कम्याब आपने कि अापने उस्टोरी से मसलिक पंटाव खुमले व στα दो में तो गजान को कितना देल की वार्ख़ Marion